है फ्रेंड्स, आप लोगों का स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल Edu Humsafar, सफ़र सफलता की ओर। आज हम आप लोग के लिए बिहार दरोगा प्री के लिए जो Gyan bindu gs academy द्वारा जो पेड कोर्स में टेस्ट कराया जाता है उसका टेस्ट नंबर अठारह का डिस्कशन है। अगर अभी तक आप एक से सत्रह तक टेस्ट नहीं देखे हैं तो उसका हम अलग से प्लेलिस्ट बना दिए हैं, आप लोग वहां से देख सकते हैं। आ, एक बिहार दरोगा स्पेशल बैच में जो हर शनिवार को टेस्ट ऑर्गेनाइज कराया जाता है Gyan bindu gs academy द्वारा, उसका भी डिस्कशन हम हर रविवार को कराते हैं, उसका भी अलग से प्लेलिस्ट बना दिए हैं, आप लोग वहां से देख सकते हैं। एडुटेरिया का जो नया बुक आया है Bihar daroga special test series volume one, उसका भी प्रैक्टिस सेट का डिस्कशन शुरू किए हैं, आप लोग वहां से उसके लिए प्लेलिस्ट बना दिए हैं, देख सकते हैं वहां से। आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। अगर पहली बार चैनल पर विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तभी अगले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन है, लोकपाल किस मंत्रालय के अधीन कार्य करता है? बताना है कि लोकपाल जो होता है किस मंत्रालय के अधीन आता है। तो ये आता है कार्मिक मंत्रालय के अधीन। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। ये लोकपाल सबसे पहले कहाँ लागू हुआ था? तो पहली बार लोकपाल जो गठन हुआ था अठारह सौ नौ में स्वीडन में हुआ था। ये भारत में कब लागू हुआ था? भारत में गठन किया गया था इसका दो हज़ार उन्नीस में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हड़प्पा लिपि में बड़े आकार के दस चिन्हों वाला एक शिलालेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? ये जो प्राप्त हुआ है धौलावीरा से हुआ है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। ये धौलावीरा कहाँ पड़ता है? तो गुजरात में पड़ता है। इसका खोज किसने किया था? तो जेपी जोशी ने किए थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के किस राज्य ने पंचायती राज से संबंधित मामलों की सुनवाई के लिए पृथक अपीलीय न्यायाधिकरण की गठन किया है? तो ये गठन किया है केरल ने। इसका जो आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूरजताल झील किस राज्य में स्थित है? बताना है आपको कि सूरजताल झील जो स्थित है वो किस राज्य में है? तो ये है हिमाचल प्रदेश में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के तहत उच्चतम न्यायालय को अभिलेखीय न्यायालय घोषित किया गया? तो ये घोषित किया गया अनुच्छेद एक सौ उनतीस के तहत। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। यही पूछ रहे कि हाई कोर्ट को ये अभिलेखीय न्यायालय घोषित किस अनुच्छेद में किया गया है? तो ये किया गया है अनुच्छेद दो सौ पंद्रह में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चंद्रगुप्त के शत्रुओं के विरुद्ध चाणक्य ने जो चालें चली उनकी विस्तृत कथा निम्न में से किस में मिलती है? ये विस्तृत कथा मिलती है मुद्रा राक्षस में, जो कि डी में दिया गया। इसका आंसर डी हो जाएगा। ये मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं विशाख दत्त। विशाख दत्त ने मुद्रा राक्षस की रचना की थी। यहाँ दिया गया इंडिका, इंडिका की रचना किसने की थी? तो ये मेगास्थनीज ने किया था। अर्थशास्त्र यहाँ दिया गया, अर्थशास्त्र की रचना किसने किए थे? तो ये चाणक्य ने किए थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तावा एवं दूधी किस नदी की सहायक नदी है? बताना है आपको तावा और दूधी जो नदी है वो किसकी सहायक नदी है? तो ये सहायक नदी है नर्मदा की। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंद्रहवें वित्त आयोग के सचिव किन्हें बनाया गया है? बताना है आपको कि पंद्रहवें वित्त आयोग जो गठन हुआ है उसमें सचिव किन्हें बनाया गया है? तो उसके सचिव बने हैं अरविंद मेहता। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। उसके अध्यक्ष कौन बने हैं? तो एन के सिंह बने हैं। यहाँ एन के सिंह दिया गया है, ये अध्यक्ष बने हैं।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी में कब बम्बई को वेस्टर्न प्रेसिडेंसी का मुख्यालय बना दिया गया? तो ये बनाया गया था सोलह सौ सतासी में। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मैग्नीज उत्पादन में शीर्ष राज्य कौन सा है? बताना आपको कि मैग्नीज उत्पादन में शीर्ष राज्य कौन सा था, ये मध्य प्रदेश हो जाएगा। इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए घटनाओं का कालानुक्रम सजाएं। इसमें बताना है आपको कि कौन सी घटना पहले हुई थी, कौन बाद में हुई थी, उसको क्रम से सजाना है। तो चौरी चौरा कांड जो कि ये हुआ था पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को। बारदोली प्रस्ताव, बारदोली प्रस्ताव जो था बारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस को हुआ था। उसके बाद खिलाफत आंदोलन, खिलाफत आंदोलन जो हुआ था उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था। तो इसका क्रम हो जाएगा आपको चार एक दो तीन, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पौधों को सबसे अधिक पानी किस मिट्टी में मिलता है? तो ये मिलता है चिकनी मिट्टी में। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के नवजात शिशु को स्तन ग्रंथि से निकलने वाले स्राव को पिलाया जाता है जिसे कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। कोलेस्ट्रॉल प्रदान करता है, तो ये प्रदान करता है रोग प्रतिरोधक शक्ति। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रुक्मणी देवी का संबंध किस नृत्य से है? बताना है आपको कि रुक्मणी देवी जो है उनका संबंध कौन से नृत्य से है? तो ये भारतनाट्यम से है। इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जब ऊष्मा का एक स्थान से दूसरे स्थान तक विकिरण होता है तो माध्यम की तापमान क्या होता है? ये माध्यम का तापमान अपरिवर्तित रहता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शब्द टी किस खेल के साथ जुड़ा हुआ है? बताना आपको कि टी जो शब्द है ये किस खेल से संबंधित है? तो ये है गोल्फ से। इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व विरासत हेरिटेज दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व विरासत दिवस हेरिटेज डे मनाया जाता है अठारह अप्रैल को। इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मेड इन चाइना भारतीय पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं परिंदा जोशी। इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? तो स्वतंत्र भारत में पहली भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की महिला अध्यक्ष बनी थी इंदिरा गांधी। इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस वर्ष रेल बजट को आम बजट में मिला दिया गया था? तो ये मिलाया गया था 2017 में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना का पहला प्रयास कब किया गया था? तो इसका प्रयास जो किया था पहली बार 1818 में किया गया था। ये कि कहाँ किया गया था? तो बंगाल के क्षेत्र में किया गया था, जो कि असफल रहा था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा ऑक्साइड अम्लीय नहीं है? इसमें बताना है कि कौन सा ऑक्साइड है जो अम्लीय नहीं है। तो ये हो जाएगा सी ओ। इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एच आई वी कार्यक्रम को भारत में डैश भी कहा जाता है। बताना है आपको कि एच वाई वी कार्यक्रम को भारत में और किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है नौ कृषि नीति से। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। एच वाई वी का पूरा नाम क्या है? तो हाई यील्डिंग वेराइटी कार्यक्रम। अगला क्वेश्चन है, सुहेली द्वीप कहाँ स्थित है? बताना है आपको कि सुहेली द्वीप जो है वो कहाँ स्थित है? तो ये सुहेली द्वीप जो स्थित है लक्षद्वीप में है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक जनसंख्या में स्थल रूढ़ देश किस महाद्वीप में है? तो बताना है आपको कि सबसे ज़्यादा स्थल रूढ़ देश किस महाद्वीप में है? तो दक्षिण अमेरिका में। दक्षिण अमेरिका में कुल दो स्थल रूढ़ देश है। यहाँ दिया गया यूरोप, यूरोप में कितना है? तो पंद्रह है। उसके बाद अफ्रीका में कितना है? तो अठारह है। और उसके बाद एशिया में कितना है? तो ग्यारह है। स्थल रूढ़ उसे कहते हैं जो चारों तरफ से स्थल से घिरा हो। तो इसका सबसे ज़्यादा किसका है? अफ्रीका में। अफ्रीका में कितना है? अठारह। इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वे सूक्ष्म श्वसन कण जो मनुष्यों द्वारा श्वसन लेने के लिए वायु की गुणवत्ता को कम करते हैं किस श्रेणी में रखे जाते हैं? तो ये रखे जाते हैं पी एम टू पॉइंट फाइव। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत ने किस देश में ग्लोबल पार्टनरशिप ऑन और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की अध्यक्षता हासिल की है? तो ये हासिल की है फ्रांस ने। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में किसे सी चेंजेज क्लाइमेट पहल का एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया गया है लिसी प्रिया कंजूजम को। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कीटों का मुख्य लक्षण है। तो बताना है आपको कि कीटों का मुख्य लक्षण क्या होता है? तो इसका मुख्य लक्षण होता है तीन जोड़ी टांगे इसकी होती है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस टेक स्टार्टअप ने एयरो इंडिया 2023 शो में सौर संचालित ड्रोन सूरज का अनावरण किया है? तो ये अनावरण किया है गरुड़ एयरो स्पेस ने। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जल के अणु का सही इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना है। बताना है आपको कि जल का जो अणु है वो इलेक्ट्रॉन बिंदु की स्ट्रक्चर कौन सा सही है? तो ये हो जाएगा सी नंबर इसका सही है। अगला क्वेश्चन है, तुर्कियों और सीरिया में हाल ही में आए भूकंप के कारण भारत द्वारा चलाया जा रहा अभियान को क्या नाम दिया गया है? तो ये नाम दिया गया ऑपरेशन दोस्त। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना ने किसके ऊपर भारतीय नियंत्रण को स्थापित करने के लिए ऑपरेशन मेघदूत चलाए थे? तो ये ऑपरेशन मेघदूत जो चला था ये सियाचिन ग्लेशियर के ऊपर चला था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जेट धाराएं प्रायः कहाँ पाई जाती है? तो जेट धाराएं जो है प्रायः पाई जाती है क्षोभ सीमा में। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रेगिस्तानी पौधे का बाह्य त्वचा पर मोम जैसे पदार्थ की परत पाई जाती है, यह पदार्थ है।
तो वह पदार्थ है क्यूटीन। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देश के पहले पर्पल फेस्ट का आयोजन 6 से 8 जनवरी तक कहाँ होगा? तो इसका आयोजन जो होगा गोवा में होगा। इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सुमेलित असत्य है? इसमें बताना है कि कौन सा गुप्तचर संस्था है और देश है जो कि गलत दिया गया है। देख लेते हैं कौन सा गलत है। तो मिलिट्री इंटेलिजेंस जो कि इंग्लैंड सही है, नाइचो जापान ये भी सही है। यहाँ दिया गया है मुखबरात, मुखबरात इराक जो कि गलत है। मुखबरात जो है ये मिस्र का है। इराक का क्या होता है? तो इराक का होता है अल मुखबरात होता है। आ, मोसाद, मोसाद जो इजराइल, तो इसका आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन से पदार्थ श्वसन तथा प्रकाश संश्लेषण दोनों में कार्य करता है? तो ये कार्य करता है साइटोक्रोम। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, परमाणु रिएक्टर में विखंडन प्रक्रिया की दर को नियंत्रण करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है जो खुद विखंडन के बिना न्यूट्रॉन अवशोषित करता है? तो ये किया जाता है कैडमियम का। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस शहर में भारत का पहला ग्लास लोगो रेस्टोरेंट खो, खोला गया है? तो ये खोला गया है जम्मू कश्मीर में। इसका आंसर बी हो जाएगा, कश्मीर में खोला गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन से प्रथम श्रेणी का उत्तोलक है? इसमें बताना है कि कौन सा उत्तोलक जो है प्रथम श्रेणी का है। तो ये हो जाएगा तराजू। इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हेलोस्टिज्म शब्द किसके सहजीवी के लिए उपयोग किया जाता है? तो ये उपयोग किया जाता है शैवाल और कवक के लिए। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, how to prevent the next pandemic नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं बिल गेट्स। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डॉल्फिन चैलेंजर कटक स्थित है। तो ये स्थित है अटलांटिक महासागर में। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मई 2022 में किस राज्य सरकार ने चारा बिजाई योजना शुरू किया है? ये योजना जो शुरू किया है ये हरियाणा से शुरू किया है। इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चंपारण कृषि जांच समिति के अध्यक्ष कौन बने थे? तो इसके चंपारण कृषि जांच समिति जो था इसका अध्यक्ष बने थे एफ जी असलाई। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वेग समय ग्राफ की प्रवणता से प्राप्त होता है। तो ये प्राप्त होता है त्वरण से। इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सीमा अंतिल का नाम किस खेल से जुड़ा हुआ है? बताना है आपको कि सीमा अंतिल किस खेल से जुड़ी हुई थी। तो ये थी आपको हो जाएगा चक्का फेंक डिस्कस थ्रो से। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लार ग्रंथि से क्या कौन सी एंजाइम स्रावित होती है? तो लार ग्रंथि से जो एंजाइम स्रावित होती है वो उसको इमाइलेज कहा जाता है। इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक सरल लोलक के गोलक के मध्य बिंदु में महत्तम विस्थापन को कहा जाता है। तो ये कहा जाता है आयाम। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पानागन दर्रा भारत के किस राज्य में अवस्थित है? बताना आपको पनागन दर्रा जो है भारत के किस राज्य में अवस्थित है? तो ये स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्लूरा किसका आवरण है? प्लूरा जो आवरण है ये हो जाएगा आपको फुसफुस या फेफड़ा का। इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डाल्टन का आंशिक दाब का नियम निम्नलिखित में से किस समीकरण पर लागू होता है? तो ये लागू होता है सी ओ प्लस एच टू पे। इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झूम कृषि को बेबर दहिया के नाम से किस राज्य में जाना जाता है? तो बेबर दहिया के नाम से जाना जाता है मध्य प्रदेश में। इसका आंसर सी हो जाएगा। यहाँ राजस्थान है, राजस्थान में किस नाम से जाना जाता है? तो राजस्थान में जाना जाता है बालतेरे से। और झारखंड में किस नाम से जाना जाता है? तो झारखंड में कुरुनबा से जाना जाता है। यहाँ उड़ीसा दिया गया, उड़ीसा में किस नाम से जाना जाता है? तो पामा डीबा से जाना जाता है। इसका आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अंतर्देशीय नौवहन संस्थान एन आई एन आई अवस्थित है। तो ये अवस्थित है पटना में। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मून रॉकेट आर्टेमिस प्रथम किस देश द्वारा लॉन्च किया गया है? ये लॉन्च किया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा। इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक पारसेक निम्नलिखित में से किसके बराबर होता है? तो एक पारसेक बराबर होता है तीन पॉइंट दो छः प्रकाश वर्ष। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक परमाणुक है? इसमें बताना है कि कौन सा एक परमाणुक है। तो ये परमाणुक है आर्गन हो जाएगा। इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तरी सूडान में मुख्यतः खार्तूम के समीप चलने वाली धूल भरी आंधियाँ किस नाम से जाना जाता है? तो इसको हम लोग जानते हैं हबूब के नाम से। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। यहाँ दिया गया है योमा, योमा जो है ये जापान में नाम से जाना जाता है। फिर टेम्पोरल, टेम्पोरल जो है ये मध्य अमेरिका में जाना जाता है। और सामून, सामून जो है ये ईरान में जाना जाता है। ये चारों जो है ये गर्म पवने हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी तरल की समान मात्रा के लिए निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया की गति सबसे धीमी होती है? तो ये सबसे धीमी होती है वाष्पीकरण में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वाटुलिज्म क्या है? बताना है आपको कि वाटुलिज्म क्या है। तो वाटुलिज्म जो है जीवाणुओं से उत्पन्न खाद्य विषाक्त है। इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फीफा विश्व कप 2022 में गोल्डन बॉल अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है लियोनेल मेसी को। इसका जो आंसर होगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि किसी अपराध के अभिव्यक्ति को स्वयं अपने विरुद्ध गवाह बनने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है? ये किया गया अनुच्छेद 20 के सी में। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आभूषणों का मलिन होना किसका उदाहरण है? तो ये उदाहरण है ऑक्सीकरण अभिक्रिया का। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लाइसोसोम आत्महत्या की थैली है क्योंकि इसमें है।
तो इसमें पाया जाता है जल अपघटन एंजाइम। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 16 फरवरी 2023 को बलीपा नारायण भागवत का निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से जुड़े थे? तो उनका क्षेत्र था संगीत। इसका आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कंपन कर रहे वस्तु का समय अंतराल 0.04 सेकेंड है तो तरंग की आवृत्ति क्या होगी? तो तरंग की आवृत्ति हो जाएगी 25 हर्ट्ज। इसका आंसर होगा बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फसलें का हेर फेर किस लिए आवश्यक है? तो फसलें का हेर फेर की आवश्यक है मृदा की उर्वरता बढ़ाने के लिए। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय जिम्नास्ट दीपा कर्माकर को डोप टेस्ट में फेल होने के चलते आईटीए इंटरनेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने उन पर कितने महीने का प्रतिबंध लगा दिया? ये लगाया है 21 महीने का। इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यहाँ दिया गया है सुमेलित कीजिए, सूची वन सूची दो दिया गया है। जिब्राल्टर जल संधि ये होता है अफ्रीका और यूरोप के मध्य, तो इसका तीन हो जाएगा। मलक्का जल संधि ये स्थित है इंडोनेशिया और मलेशिया के मध्य, तो इसका एक हो जाएगा। बेरिंग जल संधि, बेरिंग जल संधि जो है ये एशिया और उत्तरी अमेरिका के मध्य हो जाएगा, तो ये चार हो जाएगा। हरमुज जल संधि ये फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी के मध्य है, तो इसका दो हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा तीन एक चार दो, जो किस में दिया गया है बी में दिया गया है, तीन एक चार दो, इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कुल कितनी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश पड़ोसी देशों की सीमा से जुड़ी हुई है? तो ये हो जाएगा आपको अठारह, इसका आंसर ए हो जाएगा। ये अठारह सोलह राज्य है और दो केंद्र शासित प्रदेश है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यात्सो के किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में पहली जैव विविधता विरासत स्थल बी एच एस के रूप में प्रस्तावित किया गया है? ये प्रस्तावित किया गया है लद्दाख में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी ने सभी उच्च शिक्षा संस्थानों को हर साल किस दिन को भारतीय भाषा दिवस मनाने की निर्देश दिया है? ये निर्देश दिया है ग्यारह दिसंबर को। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने पुलित्जर आर्किटेक्ट प्राइज 2023 जीता है? ये जीते हैं सर डेविड चिपरफील्ड ने। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला जो है मैथ्स का क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, आप लोग बना लीजिएगा। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन का हो जाएगा आंसर, इसका आंसर सी हो जाएगा। सतहत्तर का आंसर हो जाएगा सी नंबर। अठहत्तर जो क्वेश्चन है इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर। अगला क्वेश्चन नवासी नंबर देखते हैं, इसका क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा डी नंबर। अस्सी का हो जाएगा आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं आप जीके जीएस क्वेश्चन है। अगला देखिए इक्यासी नंबर, किस सिख गुरु ने तरन तारन तथा करतारपुर नामक शहर बसाया था? ये बसाए थे गुरु अर्जुन देव ने। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पाखंड खंडन किसकी प्रमुख रचना है? तो ये रचना है दयानंद सरस्वती का। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लोही किस जानवर की सर्वाधिक दूध देने वाली नस्ल की नाम है? ये नाम है भेड़ की। इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मुगलों और मेवाड़ के राणा के मध्य चित्तौड़ की संधि किस शासक के शासनकाल में हस्तांतरित हुई थी? तो ये हुई थी जहांगीर की काल में। ये चित्तौड़ की संधि कब हुआ था? तो 1615 ईस्वी में हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी राष्ट्रपति का कार्यकाल सबसे कम अवधि का रहा? तो ये रहा है सबसे कम जाकिर हुसैन का, डॉक्टर जाकिर हुसैन, केवल दो साल के लिए ये राष्ट्रपति रहे थे। अगला क्वेश्चन है, मराठा शासकों के केंद्रीय शासन के अंतर्गत दैनिक कार्यों तथा दरबारी कार्यों का देखरेख जो करता था उसे क्या कहा जाता था? तो उसे कहा जाता था वाकिया नाविस। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत संघ इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? तो इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक थे सुरेंद्रनाथ बनर्जी। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। ये कब किए थे? तो अठारह सौ छिहत्तर में कोलकाता में किए थे। अगला क्वेश्चन है, लक्ष्मी मल सिंघवी समिति किससे संबंधित है? तो ये लक्ष्मी मल सिंघवी समिति जो है ये संबंधित है दोहरी नागरिकता से। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अवध के किस नवाब को 1761 में लड़े गए पानीपत के तृतीय युद्ध में अहमद शाह अब्दाली के साथ दिया था? ये दिए थे शुजाउद्दौला ने। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एम के गांधी ने निम्नलिखित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में किस एक में सर्वप्रथम भाग लिए थे? तो ये भाग लिए थे पहली बार कोलकाता अधिवेशन 1901 में। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। ये कोलकाता अधिवेशन 1901 का अध्यक्षता किसने किया था? तो ये किए थे दीनशा वाचा ने। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फतवा ए जहांदारी की रचना किसने किया? ये रचना किए थे जियाउद्दीन बर्नी ने। इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चोल शासकों के शासनकाल में निम्नलिखित में से कौन सा वरियम उद्यान प्रोत्साहन का कार्य देखता है? ये देखता है एरी वरियम। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन राज्य सूची का विषय नहीं है? इसमें बताना है कि कौन सा है जो राज्य सूची का विषय नहीं है। तो इसमें दंड प्रक्रिया जो है ये राज्य सूची का विषय नहीं है। इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वराज शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया था? बताना है आपको स्वराज शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किए थे? तो ये किए थे दयानंद सरस्वती द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ पर निम्नलिखित में से किसका लेख मिलता है? तो ये लेख मिलता है जहांगीर का। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के समय एक झंडा गीत की रचना किसने किए थे? ये किए थे अजीमुल्ला ने। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव को कब स्वीकार किया गया था? ये स्वीकार किया गया था 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पृथ्विया प्रथम वीर उपाधि थी, ये उपाधि जो थी ये समुद्रगुप्त की थी। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसने संविधान सभा में वयस्क मताधिकार को पंद्रह वर्ष के लिए स्थगित करने की बात कही थी? तो ये स्थगित करने की बात कही थी मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ने। इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जो सुमेलित करना है सूची वन सूची दो को मिलाइए। तो इसका देख लेते हैं क्या होगा। सूची वन सूची दो को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट के सही उत्तर चुनिए। यहाँ दिया गया हिमालय और यहाँ बाउंड्री नाम दिया गया है। तो पहला है ट्रांस हिमालय और बृहद हिमालय के बीच कौन सा है? ये आपको स्थित है I T Z. इसका जो आंसर हो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा। बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच क्या स्थित है? ये है एम सी टी, इसका दो हो जाएगा। उसके बाद लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय, इसके बीच में है एम बी एफ, इसका जो हो जाएगा एक हो जाएगा। और शिवालिक और उत्तरी मैदान के बीच कौन सा है? तो ये हो जाएगा एच एफ एफ, इसका आंसर हो जाएगा तीन दो एक चार, जो किसमें दिया गया है? सी में दिया गया है। इसका आंसर जो हो जाएगा सी हो जाएगा। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।